Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपके लिए कैलेंडर के कुछ टॉपिक, कुछ हिंट देना चाहता हूं कि एग्जाम में अचानक से क्वेश्चन आ जाता है, आप उसे कैसे करेंगे। ठीक है, मैंने यहां पे कोई क्वेश्चन नहीं लिखा है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कैसे। जैसे मान लो आपको 11 जनवरी, समझिएगा 11 जनवरी 2004 को, ठीक है, 2004 को गुरुवार का दिन दे दिया, ठीक है, गुरुवार का दिन है, 11 जनवरी 2004 गुरुवार है, ठीक है। और आपसे पूछ ले जनवरी के बाद में फरवरी का निकाल दो, मार्च निकाल दो, अप्रैल पूछ ले, और अप्रैल की दे दे वो आपको 15 तारीख, क्या 15 अप्रैल, 15 अप्रैल 2004 को ही कौन सा दिन होगा, ठीक है, ये आपको नहीं पता कौन सा दिन होगा, ये आपको बताना है। इस तरीके के क्वेश्चन बहुत आते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो कैसे करते हैं इसको देखिएगा, कैसे करते हैं। उसने 11 जनवरी की बात कही है, कब की? 11 जनवरी की। तो जनवरी के महीने में कितने दिन होते हैं? 31 दिन होते हैं। उसने 11 जनवरी की बात कर दी तो 11 इसमें से माइनस कर दो, 31 में से 11 माइनस कर दोगे आप, कितना बचेगा? 20 बचेगा भाई। क्लियर है? 20 बचेगा ना, तो 20 ले लेंगे। मैं यहां पर लिख देता हूं जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल तक जा रहे हैं ना हम, अप्रैल लिख दिया मैंने। अब जनवरी के महीने में 20 दिन बचे ना, तो 20 ले लो प्लस। अब जनवरी के बाद में फरवरी का महीना आएगा। अब फरवरी के महीने में यह देखना है कि 29 का है फरवरी का महीना या 28 का। अगर लीप वर्ष रहेगा तो 29 का है, साधारण वर्ष रहेगा तो 28 का है। अब लीप वर्ष कैसे मालूम करेंगे? 4 से कटाएंगे। अगर लास्ट के दो डिजिट 4 से कट गए तो समझ लो वो लीप वर्ष है, तो ये तो 4 से कट जाएगा, इसका मतलब फरवरी का महीना 29 का है। 4 से नहीं कटेगा तो समझ लो साधारण वर्ष है, फरवरी का महीना 28 का। प्लस फरवरी के बाद मार्च का महीना आएगा, कितने दिन का होता है? 31 का, उसे भी बीच में ले लो। अब अप्रैल आ गया और अप्रैल में केवल 15 तारीख तक पूछा है तो 15 ही लेंगे, ठीक है, 15 ही लेंगे। सबको जोड़ेंगे कितना आएगा देखिएगा, 20 ये पहले जोड़ो, 29 और 30 जोड़ो, ये 60 हो जाएगा। 60 में जोड़ेंगे 20 तो 80 हो जाएगा, 80 में जोड़ेंगे 15 तो ये 95 हो जाएगा। डिवाइड हमेशा 7 से करते हैं, याद रखना, 7 से डिवाइड करते हैं हमेशा। 7 से डिवाइड कर दो, 7 एकम 7 कटेगा, 2 बचेगा 25, 7 त्रिक का 21, 25 में से 21 तक कट गया, शेष बचा है 4। हमको मतलब किससे है? इससे नहीं है, शेष यानी कि जो रिमाइंडर बचा है इससे मतलब है। तो देखिए इस 4 को हम क्या करेंगे, पहले वाले दिन में जोड़ देंगे, 1 2 3 4, यानी कि गुरुवार के बाद में शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सोमवार, तो कौन सा दिन आएगा यहां पे भाई? सोमवार का दिन आ जाएगा। ठीक है, मैं कैलेंडर में से नहीं पढ़ा रहा भाई, मुझे नहीं पता 11 जनवरी को कौन सा दिन था, मैं तो केवल आपको समझा रहा हूं। ठीक है, तरीका यही रहेगा। ठीक है, 11 जनवरी को गुरुवार मान लो रियल में है तो 15 अप्रैल को सोमवार ही होगा।
इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व किया जाता है मैं आपको पूरा समझा रहा हूं, तो वीडियो को छोड़ के मत जाना, कैलेंडर आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा आज, ठीक है। चलिए अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल मैंने ले लिया यहाँ पे, 12 अप्रैल 2023 को रविवार है, तो 17 अगस्त 2023 को कौन सा दिन होगा। ये मैंने डेट दिन अपनी मर्जी से ले लिया आपको केवल समझाने के लिए, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझ में आ गया आपके में, फिर कोई सी भी तारीख और कोई सा भी वर्ष और कोई सा भी दिन आपको दे दे, आप तुरंत बता देंगे कौन सा दिन होगा, ठीक है। देखिए यहां पे देखिएगा, अप्रैल का महीना है, सन 2023 है। अब अप्रैल का महीना कितने दिन का होता है, 30 दिन का। उसमें से 12 दिन की बात कर दी तो 12 घटा देंगे, 18 बचेगा, बचेगा 18। लिख लो भाई, मैं यहां पे लिख लो अप्रैल, अप्रैल के बाद मई आएगा, मई के बाद जून आएगा, जून के बाद जुलाई आएगा और जुलाई के बाद अगस्त आएगा। अगस्त तक पूछा है ना, तो अगस्त तक जाएंगे। सबसे पहले अप्रैल में कितने दिन बचे, 18। अप्रैल के बाद मई आएगा जो कि 31 का होता है, मई के बाद जून आएगा 30 का होता है, जुलाई आएगा 31 का होता है। अब अगस्त में पूछ रहा है 17 अगस्त, तो 17 ही लेंगे। अब सबको हम जोड़ेंगे, ठीक है, सबको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए 31 और 31 बासठ, बासठ में जोड़ेंगे 30 तो 92 हो जाएगा, 92 में जोड़ेंगे 18 तो 110 और 110 में जोड़ेंगे 27 तो 17 तो ये हो जाएगा 127। डिवाइड हमेशा 7 से करते हैं क्योंकि एक हफ्ते में 7 दिन होते हैं, तो 7 से डिवाइड कर दो भैया। 7 एकम 7 कटेगा, 5 बचेगा सत्तावन, सात अट्ठे छप्पन, ठीक है, कट गया। 7 एकम 7 बचेगा, 12 में से 7 कट गया, 5 बचेगा, 5 में 7 जोड़ देंगे सत्तावन और सात अट्ठे छप्पन। रिमाइंडर क्या बचा, 1 बचा। सत्तावन में से 56 तक कट गया तो रिमाइंडर 1 बचा। इससे कोई मतलब, रिमाइंडर से मतलब होता है, ठीक है, रिमाइंडर से एक रिमाइंडर बचा है ना, तो रविवार के बाद में 1 जोड़ दो, तो रविवार में 1 जोड़ देंगे, कौन सा दिन आ जाएगा भैया, सोमवार का दिन आ जाएगा। बात खत्म। आ गया सभी को समझ में कॉन्सेप्ट। चलिए अब देखेंगे अगला सवाल। अब देखिए क्वेश्चन का मैंने टाइप चेंज कर दिया है, ठीक है। जो मैंने अभी बताया वो तो आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको वो बता रहा हूं कि आपको तारीख सेम है, महीना सेम, वर्ष अलग है, क्या आएगा। यानी कि 15 अगस्त 2007 को मान लीजिए रविवार है, तो 15 अगस्त 2012 को कौन सा दिन होगा। इस तरीके के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे आप, मैं आपको बताता हूं कैसे सॉल्व करना है। तारीख सेम है कोई मतलब नहीं, महीना सेम है कोई मतलब नहीं, वर्ष से मतलब है। तो 2007 से आप 2012 में जा रहे हैं, कितना वर्ष आगे बढ़ रहे हैं, 5 वर्ष, तो इसमें 5 आपको जोड़ना पड़ेगा, यानी कि 5 दिन जोड़ना पड़ेगा। तो रविवार 5 जोड़ दो, 1 2 3 4 5 जोड़ दिया, ठीक है। ये तो जोड़ना ही है, जितना वर्ष आगे जाएंगे उतना तो हमको जोड़ना ही है। लेकिन हमें यह भी देखना है कि बीच में इसके कोई लीप वर्ष अगर आ रहा है तो उसमें फरवरी का महीना 29 का पड़ेगा, तो वो एक दिन एक्स्ट्रा होता है, वो एक्स्ट्रा ऐड होगा, ठीक है। जैसे कि 2007 के बाद में 2008 आएगा तो उसमें क्या है, फरवरी का महीना 29 का है, भाई फरवरी का महीना उनतीस का पड़ेगा 2008 में, तो 2008 में एक दिन एक्स्ट्रा पड़ेगा, उसे जोड़ दो। 2008 के बाद में 2012 आया है, ये भी लीप वर्ष है और इसमें भी फरवरी का महीना काउंट हो चुका है, ठीक है। अगस्त तक हम आ चुके हैं तो फरवरी का महीना काउंट हो गया, तो 2012 में भी जो उनतीस का पड़ेगा फरवरी का महीना, वो भी इसमें ऐड हो जाएगा। आ गया समझ में? अब देखो एक दो तीन चार पांच छह सात, और रविवार में सात जोड़ दो, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार। भाई 15 अगस्त 2012 में भी कौन सा दिन हो जाएगा? रविवार का ही दिन हो जाएगा। आ गया समझ में कि नहीं आया? अब जैसे कि मैं और कोई दिन ले लेता हूं, मैंने मान लीजिए ले लिया आपसे, ले लिया तेरह, ठीक है, तेरह फरवरी ले लिया मैंने आपसे, तेरह फरवरी, तेरह फरवरी 2009 ले लेता हूं मैं, चलिए 2009, क्योंकि आपको समझाना ही तो है। 2009 को मान लो सोमवार मान लेता हूं मैं, सोमवार था, ठीक है, सोमवार था, मैंने ये मान लिया। अब फरवरी तारीख सेम रहेगी, महीना भी सेम रहेगा, ठीक है, जैसे यहां पे तारीख सेम थी, महीना सेम, वर्ष बदल जाएगा। मान लो वर्ष में हम 2016 में आ गए, मान लो 2016 में आ गए, कौन सा दिन था ये बताना है। तेरह फरवरी 2009 को सोमवार है, तो तेरह फरवरी 2016 को कौन सा दिन, तारीख सेम, महीना सेम। अब देखो हम वर्ष कितना आगे बढ़ रहे हैं, नौ से सोलह पे जा रहे हैं, कितना वर्ष आगे आगे हम सात वर्ष आगे आगे, तो हमको इसमें सात जोड़ना ही है, सात जोड़ना है, ठीक है। अब लीप वर्ष कौन सा पड़ेगा बीच में, हमें उस पर ध्यान देना है। लीप वर्ष कहां पड़ रहा है, उनतीस का फरवरी का महीना कहां पे काउंट हो रहा है लीप वर्ष वाला, 2009 के बाद में 2012 पड़ेगा लीप वर्ष। तो देखिए हमने यहाँ पे सात वर्ष जा रहे हैं, तो सात इसमें ऐड करेंगे, एक दो तीन चार पांच छह सात ऐड कर लिया, सात ऐड कर लिया। अब 2009 के बाद में 2012 पड़ेगा लीप वर्ष, उसमें फरवरी का महीना उनतीस का होगा, तो 2012 वाला हमने लीप वर्ष काउंट कर लिया यहाँ पे एक दिन एक्स्ट्रा। 2012 के बाद में 2016 पड़ेगा, लेकिन 2016 में फरवरी का महीना काउंट केवल 13 तारीख तक हो रहा है, उनतीस तारीख तक हम पहुंचे नहीं है। अगर जब पहुंच जाते, उनतीस वाला एक्स्ट्रा दिन ऐड हो जाता तो तो हम यहां पे ऐड करते, जैसे 2012 में हम गुजर चुके हैं, यहां पे वो ऐड होगा। लेकिन फरवरी का उनतीस तारीख का अभी उनतीस तारीख तो अभी आई नहीं है 2016 में, केवल 13 तारीख तक ही हम पहुंचे हैं, तो यहां पे वो काउंट नहीं होगा। तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, सोमवार के बाद मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार, रविवार, सोमवार, मंगलवार, यहां कौन सा दिन आ जाएगा भाई? यहां आ जाएगा आपका मंगलवार, ठीक है। ये मुझे समझाना बहुत जरूरी था कि अगर इस तरीके का क्वेश्चन आ जाए, फरवरी का महीना काउंट तो हो रहा है, पूरा काउंट नहीं हो रहा। जब पूरा काउंट नहीं हो रहा, उनतीस तारीख तक जब हम पहुंचे ही नहीं, तो क्यों काउंट करेंगे उसे, नहीं करना, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट भी आपको मुझे बताना बहुत जरूरी था। तो कैलेंडर का जो मैंने आज का वीडियो आपको इसीलिए बताया क्योंकि बहुत खास, बहुत स्पेशल है। तो आपको क्या करना है, वीडियो को भाई लाइक तो कर दिया करो, बिल्कुल फ्री है, और शेयर कर दिया करो। शेयर करने से आप हमारी मदद कर पाएंगे, हमारा जो चैनल है ग्रो करेगा, जो फ्रीज हुआ पड़ा है हमारे चैनल पर व्यूज आएंगे, और व्यूज आएंगे तो आपको भी बहुत अच्छा लगेगा और हमको भी बहुत अच्छा लगेगा। हम आपसे बस इतनी मदद मांगते हैं कि लाइक और शेयर कर दीजिए बस, ठीक है। इसी तरीके से हम आपके लिए मेहनत करते रहेंगे और अच्छे अच्छे वीडियो लाते रहेंगे।
ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।